हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे चैनल ideal Dev classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए इंग्लिश workbook लेके आए हैं जो कक्षा तीन से पाँच के लिए है। इसमें कक्षा तीन, चार, पाँच तीनों क्लासें आएंगी और जो सीज़न है, सीज़न मीन्स होता है सत्र दो हज़ार बाईस तेईस। देखिए, सत्र दो हज़ार बाईस तेईस में जो आपकी worksheet या workbook बनी है, ये बुक को राज्य शिक्षा केंद्र मध्य प्रदेश भोपाल द्वारा बनाया गया है। और जो आपको worksheet हम अभी समझाने वाले हैं, ये worksheet आपकी अंकुर समूह की है। अंकुर समूह मीन्स जिसका ग्रेड एक से दो रहता है। तो चलिए अब देखते हैं हम अंकुर समूह की जो worksheet नौ है, worksheet नौ में क्या दिया है, अल्फ़ाबेट। अल्फ़ाबेट को हिंदी में कहते हैं वर्णमाला। अल्फ़ाबेट को हिंदी में क्या कहते हैं, वर्णमाला। और अल्फ़ाबेट कितने होते हैं ये आपको मालूम होना चाहिए। अल्फ़ाबेट कितने होते हैं? अल्फ़ाबेट होते हैं ट्वेंटी सिक्स, ए से लेके जेड तक। ये आपके अल्फ़ाबेट हो गए A B C D E F G H I J K L M N O P M N O P Q R S T U V W X Y Z. ये कौन से लेटर हैं? ये पूरे अल्फ़ाबेट के कैपिटल लेटर हैं। और अल्फ़ाबेट के कैपिटल लेटर कितने होते हैं? ट्वेंटी सिक्स होते हैं। कितने होते हैं? ट्वेंटी सिक्स होते हैं, जिसमें फाइव वॉवल्स होते हैं, पांच वॉवल होते हैं और ट्वेंटी वन कॉन्सोनेंट होते हैं। तो इस प्रकार से ए बी सी डी को आपको यहाँ पे लिख के बताया है कितनी जो चार लाइन है, चार लाइन में तीन लाइन पे कैसे लिखते हैं और उनका क्रम कैसा रहता है, कहाँ किसे ऊपर। तो देखिए सेम टू बहुत से बच्चे ए बी सी डी जो है या वर्ड जो है इनको लिखने में बहुत बड़ी गलतियाँ करते हैं। इस प्रकार से आपके जो कैपिटल लेटर है ए से जेड तक हमने आपको यहाँ पे बता दिए। नेक्स्ट अब आगे चलते हैं, जो आपका कौन से लेटर आते हैं यहाँ पे, स्मॉल लेटर। कौन से लेटर आएंगे? Small letter. तो अब स्मॉल लेटर किसके, जो अल्फ़ाबेट होते हैं हमारे A B C D twenty six letter, उसके स्मॉल लेटर, स्मॉल मीन्स होते हैं छोटे अक्षर। अब स्मॉल लेटर को भी यहाँ पे तीन लाइन में लिख के बताया, जो ए से कहाँ तक है, जेड तक। इनके लिखने का तरीका देखिए, ये ए लिखा है, ए दो लाइन के बीच में, इसे मिडिल लेटर कहते हैं। और ये जो बी है, बी कहाँ तक गया है, ये ये लाइन के ऊपर गया है, सी बीच में है, डी लाइन के ऊपर गया है, तो ये मिडिल लेटर, ये अपर लेटर हो गए। ई एफ ऊपर गया, ये जी कहाँ पे आया, ये लाइन के नीचे आया है। जी लिखने का छोटा जी कैसे लिखते हैं, एच ऊपर गया है, देखिए यहाँ पे आई जे कहाँ पे आया, नीचे। तो यहाँ पे कौन सा लेटर नीचे आता है, कौन सा लेटर ऊपर आ जाता है, और ये लिखने के तरीके आपको मालूम होना चाहिए। इस प्रकार से आप अपनी जो तीन लाइन वाली कॉपी होगी, जिसे तीन रोलिंग कॉपी कहते हैं, उसमें लिखने की प्रैक्टिस कीजिए और इन्हें पढ़िए कि A B C D E F G H तो ये छोटे अक्षर कैसे लिखते हैं ये मालूम होना चाहिए। M N O P Q R S T. तो इस प्रकार से आपके यहाँ पे स्मॉल लेटर दिए गए थे। स्मॉल लेटर आपको देखना है। यहाँ पे मिडिल लेटर कौन से हैं, जो ऊपर मिडिल लाइन जो बीच में रहते हैं, अपर लेटर जो ऊपर जाते हैं और लोअर लेटर नीचे आते हैं। नीचे वाले कौन से हो गए, देखिए यहाँ पे ये पी क्यू और जी वाई, ये क्या होते हैं, लाइन के नीचे आते हैं। B D F H K L T, ये सब ऊपर जाते हैं और बाकी कहाँ रहते हैं, बीच में, दो लाइन जो बीच में होती हैं उनमें रहते हैं। तो इस प्रकार से आपको लिखने का तरीका भी होना चाहिए। जैसे हमें एप्पल लिखना है तो ए दो लाइन के बीच में रहेगा, डबल पी एंड पी नीचे आ जाएगा आपका, ये एप्पल, और एल ऊपर जाएगा और ई कहाँ रहेगा, यहाँ पे, यहाँ पे एल जो ऊपर गया है आप ध्यान देंगे यहाँ पे एल कहाँ जाएगा, ऊपर जाएगा, और पी और, तो इस प्रकार से एक लिखने का आपको तरीके मालूम होना चाहिए कि ये स्मॉल लेटर को हम कैसे लिखेंगे, कौन से मिडिल लेटर है। यहाँ पे ए और ई मिडिल लेटर है और ये पी जो है ये लोअर लेटर है और एल क्या है जो ऊपर गया है ये अपर लेटर है। इस प्रकार से ये लेटर आपको जब वर्ड लिखते हैं तो आपको इस प्रकार से लिखना चाहिए। इसलिए ए बी सी डी की प्रैक्टिस बहुत अच्छे से कीजिए। अब चलिए यहाँ पे आपका जो क्या थी worksheet नौ कंप्लीट होती है। इसके बाद नेक्स्ट worksheet है आपकी worksheet दस। इस worksheet दस में आप देख सकते हैं क्या कहा है worksheet दस में। गतिविधि का नाम है रीड ट्रेस एंड राइट। पढ़ें, ट्रेस करें और लिखें। आपको इन्हें क्या करना है, पढ़ना है। ये आप इसकी पिक्चर को देखिए, चित्र किसका दिख रहा है, सेब का दिख रहा है। सेब को क्या कहते हैं, एप्पल। एप्पल मीन्स होता है सेब, A double P L E apple. एक इसका बड़ा ए कैसा बनेगा, इस प्रकार से बनता है, देखिए बड़ा ए। फिर आपको क्या करना है, ट्रेस करना है, ये इस प्रकार से ट्रेस कर देंगे यहाँ पे प्रत्येक, ये इसके बाद छोटा ये बना देंगे। इसी प्रकार यहाँ पे भी इसी के ऊपर आपको पेंसिल को चलाना है ये, और ये कर्सिव में दिया हुआ है तो इस प्रकार से कर्सिव में लिखते हैं, ये भी आपको मालूम होना चाहिए। ये आप प्रैक्टिस कर सकते हैं लिखने की यहाँ बार बार। ये ए बॉल मीन्स बॉल दिया है, B double A ball, C U cup, D O G dog, elephant. तो इन लेटरों को आपको यहाँ पे क्या करना है, लिखना है। जैसे यहाँ लिखे बताया है, ये बड़ा डी और छोटा डी कैसा लिखा हुआ है, आपको वैसा ही यहाँ पे इन लेटरों को लिखने का प्रयास करना है, प्रैक्टिस करना है, अच्छे से लिख पाएँ आप।
इसी प्रकार ये जितने भी आपके अल्फ़ाबेट हैं, जैसे यहाँ पे एप्पल, ए से क्या बन गया एप्पल, बी से क्या बन गया बॉल, सी से क्या बन गया कप, डी से बन गया डॉग, ई से एलिफेंट, फ़िश से मछली, ग्रेप से अंगूर, हैट मीन्स आपको देखिए हैट, फिर आइसक्रीम है, जग है, काइट है। तो इस प्रकार से आपके यहाँ पे टोटल लेटर कितने दिए हैं, ट्वेंटी सिक्स लेटर उसने लिख के बताया है। और जो आपकी बुक है, आपकी जो worksheet या जो इंग्लिश workbook है, उसमें इस प्रकार से लाइनें बनी है। आपको इन वर्डों को, इनको देखना, इन लेटरों को कैसे लिखा गया है ये देख के आपको ये खाली जगह में लिखना है। ये इससे आप बार बार प्रैक्टिस कीजिए, अपनी कॉपी में भी कीजिए कि किस प्रकार से E F G H I J K L M N O P Q कैसे लिखते हैं। ये आपकी worksheet दस और worksheet ग्यारह में बताया गया है। इस प्रकार से आपकी जो worksheet दस और worksheet ग्यारह में जो स्मॉल लेटर हैं किसके, अल्फ़ाबेट के और कैपिटल लेटर कैसे लिखना है वह लिखने का तरीका बताया गया है। और जैसे एन से क्या बनता है नेस्ट, डब्ल्यू से ऑल, पेन, क्वीन, यानी कि आर से क्या बना रेड, एस से सन बना, टी से टाइगर बना, और ये छाता है अम्ब्रेला, you से अम्ब्रेला बना, वैन, we से वैन बना, डब्ल्यू से क्या बना व्हील। उसके बाद देख सकते हैं आप एक्स, एक्स मार्क्स, टी, याक और जेबरा। इस प्रकार से ये वर्ड बनते हैं। ये ज़रूर नहीं कि टी से टाइगर ही बनेगा, टी से टी भी बनती है, लेकिन एक उदाहरण के रूप में आपको एग्जाम्पल के रूप में यहाँ बताया गया है। तो इस प्रकार आपकी यहाँ पे कौन सी worksheet, worksheet दस और ग्यारह में अल्फ़ाबेट ए, अल्फ़ाबेट जो है आपके उनको कैपिटल और स्मॉल लेटर में कैसे लिखना है वह बताया गया, और उसमें आपको यहाँ पर लिख के प्रैक्टिस करना है। ये आपको स्थान इसीलिए खाली स्थान प्लेस जो दिया है कि आपको यहाँ नोट करना है। ठीक है, नेक्स्ट अब इसके बाद अगली worksheet देखते हैं, worksheet बारह। worksheet बारह में क्या दिया हुआ है आपको, गतिविधि का नाम है रीड एंड राइट। क्या कहा इसमें, रीड एंड राइट, चित्र देखकर पढ़े और लिखे। इसे चित्र को देखना है, पढ़ना है और लिखना है। चलिए देखिए ये चित्र किसका है, एरोप्लेन। एरोप्लेन किससे बना है, ए से। तो आपको यहाँ पे ए पढ़ना भी है, ये कैपिटल ए हो गया और ये स्मॉल ए हो गया। ए से और क्या बनता है, ant, A N T ant, ये कैपिटल ए और स्मॉल ए लिखे हुआ। अब इसी प्रकार आपको ये जो खाली जगह दिख रही है, इस खाली जगह में इसी प्रकार से आपको लिखना है। ये क्या हो गई आपकी bat, B A T bat, ये बॉल। तो ये किससे, इसका पहला वर्ड क्या है, बी, कैपिटल बी और स्मॉल बी। इसी प्रकार एलिफेंट, एग, इसका ई ई, इसको पढ़ना भी है, चित्र को देखना है, चित्र को पहचानना है और उन्हें लिखना भी है। जैसे यहाँ लिख दिए ई ई एग, इसके पहला वर्ड लिखना इसी प्रकार ये गॉट तो यहाँ पे बड़ा जी और छोटा जी बना देना है, कैपिटल और स्मॉल, जिराफ, ये जी जी। इसी प्रकार से आपको ये पूरी वर्कशीटों को पूरी करना है। इस प्रकार से आपकी यह worksheet कौन सी बारह कंप्लीट होती है, यहाँ आपको बता दे रहे हैं। और नेक्स्ट नोज, नोज यानी नाक, नेस्ट यानी घोंसला, गोट यानी बकरी, फिर ऑक्स मीन्स बैल, ओवल यानी क्या होता है उल्लू, पैरोट यानी तोता, पिकॉक यानी मोर, रेट यानी चूहा, रेबिट यानी खरगोश, सन यानी सूर्य, शिप यानी जहाज, और यो यो और याच, याच मीन्स देख लीजिए जो भी है आप इस प्रकार से यहाँ पे आपका वाई तक दिया हुआ है। फिर worksheet तेरह, worksheet तेरह में क्या कहा है, गतिविधि का नाम है write the capital letter, capital letter A to Z. आपको यहाँ पे क्या करना है, जो कैपिटल लेटर ए से जेड तक है उन्हें क्या करना है, लिखना है। उदाहरण के एग्जाम्पल के रूप में आपको क्या दिया, ए और बी दिया। अब इसी प्रकार यहाँ पे आपको सी, डी, ई, एफ, इस प्रकार से जो ए से कहाँ तक, ए से जेड तक आपको पूरे कैपिटल लेटर इसमें लिखना है। कौन सी worksheet, worksheet तेरह में आपको यहाँ पे worksheet तेरह में पूरे कैपिटल लेटर लिखे बताना है। इस प्रकार से आपको हमने यहाँ पे worksheet नौ से worksheet तेरह तक क्या करना है वह आपको बताया है। यदि आपको हमारे द्वारा जो worksheet समझाई गई है ये worksheet समझ आई तो आप हमारे चैनल ideal dev classes को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अन्य ग्रुप में शेयर ज़रूर कीजिए।